नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama TV पे, मैं पूनम आपके साथ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को तमिलनाडु के वेल्लोर में डीएमके और कांग्रेस को भ्रष्टाचार के मामले में 2G, 3G और 4G वाली पार्टियां बताया। उन्होंने कहा कि मारन परिवार 2 पीढ़ियों से भ्रष्टाचार कर रहा है, करुणानिधि का परिवार 3 पीढ़ियों से भ्रष्टाचार कर रहा है, वहीं कांग्रेस परिवार 4 पीढ़ियों से सत्ता के मजे ले रहा है। वहीं आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में शाह ने जनसभा के दौरान ट्रांसलेटर को डांट लगाई। दरअसल शाह मंच से हिंदी में बोल रहे थे, जिसे ट्रांसलेटर तेलुगु में ट्रांसलेट कर रहा था ताकि स्थानीय लोग शाह की बात को समझ सके। इसी दौरान ट्रांसलेटर ने शाह के भाषण की कुछ जरूरी लाइनों को छोड़ दिया। इस पर अमित शाह ने ट्रांसलेटर को टोकते हुए कहा, अरे यार तुम क्या बोल रहे हो, तुम लिख लो पहले, मैं जो बोल रहा हूँ। जवाब में ट्रांसलेटर बोला, सर मैं लिख रहा हूँ, सुनाई नहीं दे रहा है सर, लिख रहा हूँ सर। अमित शाह कह रहे थे, आपको याद होगा कि यूपीए सरकार में आए दिन पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया घुस जाते थे और देश में बम धमाके करके चले जाते थे। मनमोहन सरकार में हिम्मत नहीं थी कि इसके खिलाफ उफ करने की। वहीं ट्रांसलेटर ने शाह की स्पीच के इस हिस्से को तेलुगु में अनुवाद करते वक्त न ही बम धमाके का जिक्र किया और न ही आलिया मालिया जमालिया नामों का।
इसी के साथ बने रहे Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।